बलोच नेता Brahumdagh Bugti को जल्द ही भारत में शरण मिल सकती है। यह खबर आ रही है पाकिस्तानी चैनल जियो न्यूज के हवाले से। इस मामले में बलोच नेता बुगती की बातचीत भारतीय अधिकारियों से हो चुकी है, लेकिन अभी तक कुछ साफ नहीं हुआ है। बताया जा रहा है कि जल्द ही जेनेवा में भारतीय दूतावास में शरण लेने के लिए Brahumdagh Bugti आवेदन करेंगे। इस संबंध में बलोच रिपब्लिकन पार्टी ने जेनेवा में एक मीटिंग भी बुलाई है। स्विट्जरलैंड सरकार ने Brahumdagh Bugti को बताया है कि उनके शरण लेने का मामला प्रोसेस में है और यह कब तक पूरा होगा कहा नहीं जा सकता। इसी वजह से Brahumdagh Bugti स्विट्जरलैंड से बाहर नहीं जा पा रहे हैं। दरअसल बलोच नेता Brahumdagh Bugti ने भारत में शरण लेने का विचार इसलिए किया ताकि वह भारत में रहकर पाकिस्तान के अत्याचारों के खिलाफ प्रचार कर सके। कुछ इसी तरह दलाई लामा को भी भारत में शरण मिली हुई है। Brahumdagh Bugti के साथ साथ मोहम्मद बुगती और अजीजुल्लाह बुगती को भी भारत में शरण मिलने की खबरें आ रही हैं। हालांकि विदेश मंत्रालय की ओर से जारी बयान में कहा गया है कि बुगती को भारतीय नागरिकता देने पर फिलहाल कोई फैसला नहीं किया गया है। आपको बता दें कि 15,000 बलोच अफगानिस्तान में शरण लेने की कोशिश में हैं और 2,000 बलोच दुनिया के बाकी देशों में शरण लेने के लिए आवेदन कर चुके हैं। अपने दादा की हत्या के बाद Brahumdagh Bugti अफगानिस्तान में शरण लिए हुए थे। जुलाई 2010 में बुगती अफगानिस्तान छोड़कर स्विट्जरलैंड चले गए थे। भारत बलूचिस्तान को लेकर पाकिस्तान को घेर रहा है और बलूचिस्तान के नागरिक भी भारत से मदद की गुहार लगा रहे हैं। ऐसे में अगर Brahumdagh Bugti को भारत में शरण मिल जाती है तो बलूचिस्तान के मुद्दे पर भारत का पलड़ा भारी हो जाएगा। देखते रहिए DB Live.